Hello friends, Vinod this side from Estate Drive. दोस्तों, आज मैं जिस फ्लैट में आपको लेके आया हूँ, ये बेसिकली हमारा टू BHK flat है। और अगर मैं बात करूँ तो ये हमारा थर्ड फ्लोर पे फ्लैट है। जैसे हम एंटर करते हैं, आप फ्लैट को देखो, ये आपका ड्राइंग डाइनिंग है, आप देख सकते हो यहाँ से ये ड्राइंग डाइनिंग आ गया और सामने आपका किचन है। ये मेन डोर आ गई, किचन आ गया। अगर हम किचन की बात करें तो आप देख सकते हो ये आपका सारा वुडन वर्क हो, हो रखा है इस फ्लैट में। सामने चिमनी, हॉब, ओवन, आपका गीज़र, प्योरीफायर, फ्रिज और यहाँ आपका सामने एलईडी है जो कि <clears throat> लगा हुआ है और इसके सामने डाइनिंग है और वो सामने आपका सोफ़ा लगा हुआ है। सो दोस्तों, अगर मैं बात करूं इस यूनिट की तो ये यूनिट हमारे पास अवेलेबल है। और यहाँ पे आप देखें, इस फ्लैट के अंदर अगर आप देखोगे तो फॉल सीलिंग का काम भी हो रखा है। आई मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखें, ये पूरी फॉल सीलिंग का काम हो रखा है। और इस साइड आप देखो तो आपको, अगर मैं बात करूँ इस फ्लैट की, तो आपको धूप चारों तरफ से, मतलब, मतलब दोनों साइड से आएगी। ये सामने है, अभी सूरज आपका इस साइड है, लेकिन आप सामने का व्यू देखो, आप यहाँ से आपको सारा सोलर नज़र आ रहा है। और सेम यही चीज़ आपकी किचन में है। किचन में भी आप देखें, ये किचन है और किचन से भी आपको एकदम क्लियर कट व्यू नज़र आता है बाहर, ये देखें। So move on to our next segment. जैसे हम आगे चलते हैं, ये ड्राइंग डाइनिंग हो गया और इसके बाद आ, सामने ये एरिया है, इसको आप छोटा सा अपना स्टडी रूम या अगर चाहें तो यहाँ एक बेड भी लग सकता है, आप बेड लगा सकते हैं। और मेरे राइट हैंड साइड ये आपका बेडरूम है। फॉल सीलिंग का काम सारा है, फ़ैन वगैरह एज it, ये पूरा आपको एज it is मिलेगा। ये सामने आपके कबर्ड्स हैं और कबर्ड के साथ ही आपका ये वॉशरूम है। और ये बेडरूम देखें और इस बेडरूम के साथ ही आप यहाँ से व्यू देखें। और ये सामने आपका एलईडी पैनल, इसमें जैसे आप कर्टन्स वगैरह देख रहे हो, बेड देख रहे हो, ये आपको as it as it is ही मिलेगा। ये अभी हमने इसको ढका हुआ है क्योंकि थोड़ा सा उसके वजह से ऊपर चादर दी है, बट ये बेड आपको with drawers as it is मिलेगा इसके अंदर। तो ये आपका फर्स्ट बेडरूम आ गया। यहाँ से भी आप व्यू देखेंगे तो आपको बड़ा प्यारा व्यू लगेगा। ये देखें, Now move on to our second bedroom. Second bedroom में हम जाते हैं तो ये फ्लैट हमारा 1250 स्क्वायर फीट का है और Ready to Move Property है Barog के अंदर। ये आपका फर्स्ट वॉशरूम आ गया, सेकंड वॉशरूम आ गया, आप देख सकते हैं, और ये आपका बेडरूम आ गया। हिसाब से, अ, सामने एलईडी पैनल है और ये चेयर्स रखी हुई हैं और यहाँ से आपका एक्चुअल व्यू है, मैं आपको दिखाता हूँ ज़रा। ये आपका बालकोनी आ गई और बालकोनी से आप व्यू देखें, सामने Barog हाइट है, आपको नज़र आ रही होगी। ये आपकी Barog हाइट है और Barog हाइट के साथ साथ ये 360 व्यू और ये सामने आपके घर बने हुए हैं जो कि लोकल घर है, आप देख सकते हो। और नीचे गार्डन है। और कई बार क्वेश्चंस होता है कस्टमर्स का कि यहाँ पे जो आप खाली लैंड देख रहे हो तो यहाँ कुछ नहीं आएगा। तो बेसिकली यहाँ Barog में क्या है कि नॉर्मली जिन पे टिन डल गई, आप देखें नीचे टिन आपको नज़र आ रही होगी, ये इससे ऊपर नहीं आएँगे। और हिमाचल में भी लोग ज़्यादा इतना वो करते नहीं हैं, वो इतना बड़ा घर करेंगे भी क्या, तीन तीन चार चार फ्लोर। तो जनरली स्टैंडर्डाइज यही रहता है कि एक सिंगल फ्लोर है। आप देखो वहाँ पे भी उन्होंने टिन डाली हुई है, यहाँ तक आएगा, तो इस साइड कुछ नहीं आएगा और सामने आपका फॉरेस्ट लैंड है, आप देख सकते हो। सो, तो ये हमारा था 2 BHK ready to move property in Barog. So final quick recap, first bedroom with आपका सारा <clears throat> फर्स्ट बेडरूम आ गया, ये बालकोनी आ गई। इसके साथ ही आप इस साइड से देखेंगे तो ये आपका एलईडी पैनल और कबर्ड्स। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो राइट हैंड साइड आपका वॉशरूम, वॉशरूम से थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो ये आपका छोटा सा मेरे राइट हैंड साइड, आप इसको यहाँ बेड भी लग सकता है, कुछ भी आपका स्टडी रूम बनाना है, आप कुछ भी आप इसमें कोई डेकोरेटिव आइटम रख के कुछ भी बना सकते हैं इसको। और ये सामने आपका ड्राइंग डाइनिंग जो आप देख सकते हो। और जैसे आगे बढ़ते मेरे लेफ्ट हैंड साइड आपका सेकंड बेडरूम, सामने आपके <clears throat> बालकोनी है और इसके साथ ये वार्डरोब आ गया, वार्डरोब के साथ आपका वॉशरूम आ गया। सो दोस्तों, आई होप कि आपको ये यूनिट पसंद आया होगा। और मैंने आपको अच्छी बात ये बताई कि इस फ्लैट के दोनों साइड विंडो है, यहाँ भी विंडो है, आप यहाँ पे देखें यहाँ भी विंडो है, तो लाइटिंग की कोई प्रॉब्लम नहीं है। <clears throat> अभी हमने लाइट जलाई नहीं हुई है, फिर भी <clears throat> सफिशिएंट लाइटिंग है इस पूरे फ्लैट के अंदर। सो दोस्तों, आई होप कि ये आपको पसंद आया होगा। और ये फ्लैट आप जैसा देख रहे हैं आपको एज इट इज़ मिलेगा, इसमें जो भी है सिवाय छोटे मोटे सामान के, बाकी एज इट इज़ आपको एलईडी पैनल 55 इंच का लगा हुआ है, सामने लिफ्ट लगी है और <clears throat> फोर्थ फ्लोर की बिल्डिंग है, Barog की बिल्डिंग है, Barog में ये फ्लैट है हमारा।
सो आई होप कि आपको पसंद आएगा दोस्तों। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक have a great day, take care, bye bye.